हाँ जी भाई लोग तो Vlog with Jaat की न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। तो भाई सबसे पहले thank you so much क्योंकि हमारे इस चैनल पर 500 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। तो आप मेरे को अपना सपोर्ट ऐसे ही दिखाते रहिए, मैं ऐसे ही और सारी गाड़ियों की वीडियो आपके सामने लाता रहूँगा। तो आज अपने सामने है टाटा Tiago का limited edition variant. टाटा की सारी गाड़ियों की बिल्ड क्वालिटी बहुत ज्यादा अच्छी है, इसकी बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है और प्राइसिंग भी अच्छी है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट, लेट्स गो। हाँ तो भाई लोग सबसे पहले जो नजर जाती है वो जाती है टाटा Tiago के लुक्स पर। बेसिकली अगर देखा जाए तो टाटा अल्ट्रोज़ का लुक इससे काफी ज्यादा अच्छा है, बट जो इसकी प्राइस रेंज है six lakh sixty six thousand on road in Agra, उस हिसाब से अगर देखें तो इस गाड़ी में मुझे कोई भी कमी नहीं लगी है। काफी अच्छी फाइव सीटर एक कार है। अगर सबसे पहले मैं इसकी लेंथ की बात कर लूं तो 3765 mm की लेंथ मिल जाती है। विड्थ की बात कर लूं तो 1677 mm की विड्थ मिल जाती है। व्हील बेस की बात कर लूं तो 2400 mm का व्हील बेस मिल जाता है। और हाइट की बात कर लूं तो 1535 mm की हाइट मिल जाती है। और मेन चीज जो है ग्राउंड क्लियरेंस वो मिल जाता है 170 mm का। बट जो नजर जा रही है वो जा रही है इसकी क्रोम फिनिश के नीचे वाली हेडलाइट्स पर, हेलोजन हेडलाइट्स पर। बगल में मिल जाते हैं इंडिकेटर, नीचे की साइड में मिल जाती है फॉग लैंप जो नहीं दी गई है, स्पेस दी गई बस। बीच में मिल जाती है वाइट शेप में ग्लॉसी ब्लैक में क्रोम फिनिश, बीच में टाटा का लोगो। और टायर्स की बात कर लें तो हमें 14 इंचेस के इसके अंदर टायर दे दिए गए हैं। इंडिकेटर्स की बात कर लें तो ORVM पे इंडिकेटर मिल जाते हैं, body colour ORVM, body colour door handles हमें मिल जाते हैं। ऊपर की साइड हमें मिल जाता है ब्लैक कलर में एंटीना। और सनरूफ वनरूफ रूफ रेल्स तो होते ही नहीं है, कोई प्राइस रेंज काफी कम है। पीछे की साइड अगर हम गाड़ी के चलें तो हमें मिल जाती है हेलोजन टेल लैंप्स और बीच में हमें मिल जाता है इंडिकेटर, सेंटर में हमें मिल जाता है टाटा का लोगो, उसके जस्ट नीचे Tiago लिखा हुआ क्रोम फिनिश में। नीचे की साइड देखें तो पार्किंग सेंसर जैसा कि मैंडेटरी हो गया अब हर गाड़ी में। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूं इसकी की, क्योंकि की जो है ना वो इसमें फ्लिप की दी गई है, जिसके ऊपर हमें बेसिकली तीन बटन दिए गए हैं। ऐसी कुछ है इसकी की। सबसे पहले गाड़ी को करते हैं अनलॉक, क्योंकि इसके अंदर कीलेस एंट्री नहीं आती है। गाड़ी को लेते हैं अनलॉक। डोर की बात करें तो ब्लैक और सिल्वर फिनिश में डोर मिल जाती है। पावर विंडोज के कंट्रोल इसके अंदर हमें दे दिए गए हैं। नीचे की साइड हमें मिल जाता है बोतल होल्डर। बैठते हैं गाड़ी के अंदर, करते हैं बाकी सारी बातें। तो भाई लोग फाइनली बैठ गए हैं अपने नए वाले Tiago के वेरिएंट में। बेसिकली Tiago का ये है limited edition जो उन्होंने नया निकाला एक महीने पहले। सबसे पहले आपको इसकी एमआईडी डिस्प्ले दिखा दूं। सेम जैसे आपने टाटा नेक्सॉन में देखी, ऐसी इसकी एमआईडी डिस्प्ले है। ऐसी कुछ इसकी स्टीयरिंग व्हील रैप्ड हमें नहीं मिलता है। यहाँ मिल जाते हैं हमें स्टीरियो के कंट्रोल्स, यहाँ मिल जाते हैं हमें कुछ नहीं, कोई कंट्रोल नहीं मिलता है, एमआईडी कंट्रोल भी नहीं दिए। ये इसकी छोटी सी टच स्क्रीन डिस्प्ले मिल जाती है फाइव इंचेस की, जैसे आप देख सकते हो बहुत छोटी सी बड़ी प्यारी सी। अगर आपको दिख रही हो तो, वैसे थोड़ी दिख नहीं रही होगी, थोड़ा लाइट का फर्क हो सकता है। इधर कोई लाइट नहीं मिलती, पीछे साइड लाइट मिलती है। ये है भाई देखो, इधर आपको ये पूरा इसके मिल जाते हैं, यहाँ से आप आराम से इसे कंट्रोल कर सकते हैं।
ठीक है? और अगर नीचे चलें तो नीचे की बात करें तो नीचे हमें एसी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और नीचे चलें तो यहाँ हमें फाइव मैनुअल गियर्स मिल जाते हैं, यहाँ स्पेस वगैरह मिल जाती है। और कुछ खास ऐसा है नहीं आमरस limited edition के हिसाब से नाम पे तो मैंने कहा क्या ही है ये, क्यों ही है ये? पर ठीक है, चलिए। ऊपर की बात करें तो ऊपर यहाँ सनवाइजर पे हमें कुछ नहीं मिलता है। इधर हमें, इधर भी सनवाइजर पे कोई भी मिरर नहीं दिया गया है। बीच में हमें मिल जाती है लाइट। ठीक ठीक सी ही गाड़ी मुझे लगी है। ऊपर की साइड हमें मिल जाए ग्लव बॉक्स की बात करें तो इधर हमें बटन मिल जाती है। ये सब इसका इंटीरियर का पूरा लुक है। की और की से ये स्टार्ट होती है। एक इसकी हमें, मैं आपको की दिखाता हूँ सबसे पहले। एक इधर इसकी ये वाली की मिलती है हमें तो ये इसे बोलते हैं हम फ्लिप की। तो ये फ्लिप की है। दूसरी की की बात करें तो दूसरी की है ये। तो दो की हमें इसके अंदर दी गई है। चलते हैं उसकी को पैसेंजर साइड। को पैसेंजर साइड देखते हैं क्या क्या सीन है। ऊपर की साइड हमें मिल जाते हैं ट्विटर्स और इधर मिल जाते हैं हमें ओ आर में कंट्रोल्स, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। चलते हैं भाई साहब को पैसेंजर साइड, को पैसेंजर साइड देखते हैं क्या सीन है। तो भाई अगर को पैसेंजर की बात करूँ तो भाई कंफर्ट काफ़ी ठीक ठाक मिल जाता है मैं इसके अंदर, जैसे कि आप देख सकते हो। ये सब हमें नॉर्मली पूरी गाड़ी दे दी गई है, ऐसा कुछ इसका पूरा लुक है। तो भाई ठीक है, कोई मुझे कोई खासा खराबी लग नहीं रही है अगर देखा जाए तो। अब चलते हैं गाड़ी के पीछे, देखते हैं पीछे का क्या पूरा सीन है। अगर भाई यहाँ बैठे तो भाई यहाँ मैं गया हूँ बैठ, इधर हमें एसी वैसी कुछ नहीं मिलता, ऐसा कुछ है भाई पीछे से Tiago limited edition का लुक। मतलब यार एसी दे सकते थे वो थोड़ा सा ऑटोमेटिक टाइप में, थोड़ी सी डिस्प्ले को और बड़ा कर सकते थे, मतलब चेंजेस कर सकते हैं, आर्म रेस्ट दे सकते थे। limited edition किस चीज़ का, मतलब कुछ चेंजेस करने थे, पर ठीक है जाने देते हैं, सह लेंगे थोड़ा। तो ऐसा कुछ भाई पीछे से पूरा लुक है। सीट्स भी ठीक ठाक है, मतलब नेक्सॉन की जो सीट्स है ना, मतलब ये जो ना डिज़ाइन दिख रही हो अगर आपको, तो अगर दिख रही हो ऐसे करके, तो ये डिज़ाइन मुझे बहुत सही लगी है भाई, बहुत काफ़ी अच्छी डिज़ाइन लगी है, काफ़ी ठीक ठाक सी डिज़ाइन है इधर। Okay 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 okay, I am satisfy. चलते हैं अब पीछे वाले पोर्शन में, देखते हैं इधर की साइड में मिल जाते हैं मतलब, मतलब इसके कप होल्डर्स। तो भाई लोग गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी तो बहुत ज़्यादा अच्छी है, गेट वगैरह इसके बजते नहीं है। अब अगर बूट स्पेस की बात करें तो नॉर्मली ऐसे की से ही ये अनलॉक होती है, नीचे की साइड में दी गई है बटन, आप उसे उठाओगे उससे अनलॉक हो जाती है। बूट स्पेस की बात कर लें तो 242 लीटर्स की हमें इसके अंदर बूट स्पेस मिल जाती है। हाँ थोड़ी सी लाइटनिंग की कमी है, मैं जानता हूँ उस चीज़ के लिए, तो आप आराम से थोड़ा सा देख सकते हैं, मैंने फ्लैश ऑन कर लिया था इसके लिए। तो नीचे की साइड में मिल जाता है इसका स्पेयर व्हील, वही फोर्टीन इंचेस का स्टील रिम के साथ, जैसा आप हर गाड़ी में आता है स्टील रिम ही देते हैं, अलॉय व्हील नहीं देते हैं, पता नहीं क्या ही रीजन है इस चीज़ का। अब कर देते हैं इसको बंद। अब चलते हैं भाई टाटा Tiago की ताकत की साइड, बात कर लेते हैं उसके इंजन की साइड, क्योंकि भाई इस प्राइस रेंज में ठीक ठाक पावरफुल इंजन हमें मिल जाता है।
और इंजन की बात कर लें तो थ्री सिलेंडर इंजन हमें इसके अंदर दिया गया। बेसिकली अगर मारुति गाड़ियों को देखें, जैसे बलेनो है, उसके बेस मॉडल की बात कर लें तो उसमें फोर सिलेंडर इंजन ये लोग देते हैं। बट Tiago में हमें इसके अंदर three cylinder inline petrol engine मिल जाता है 1200 सीसी का, जो कि मैक्सिमम power जनरेट करता है 84 bhp की, मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है 113 एनएम का, और जो कंपनी क्लेम करती है माइलेज वो करती है 19.8 के एमपीएल का। बाकी सब आपके चलाने के ऊपर डिपेंड करता है, आप गाड़ी से कितना एवरेज निकाल सकते हो। और अब इन सबको अगर अलग कर दें तो बात करते हैं इसके सेफ्टी की। टाटा Tiago को ग्लोबल इनकैप में मिले हैं फोर स्टार की रेटिंग, तो ठीक ठाक स्टार रेटिंग है इसके पास। बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है, एयरबैग्स भी गाड़ी के अंदर हमें दे दिए गए हैं। तो मेरे हिसाब से आप अगर फैमिली गाड़ी सोच रहे हो इस प्राइस रेंज में तो काफी अच्छी गाड़ी मुझे लगी है। बाकी सब आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको मारुति की साइड जाना है या किसी और की साइड जाना है, टाटा की साइड जाना है, तो आप कोई भी गाड़ी देख सकते हो। हाँ तो भाई लोग इस वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड। अगर वीडियो यहाँ तक देखी है तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को शेयर जरूर करना। अगर और भी किसी गाड़ी से रिलेटेड वीडियो बनवानी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक बने रहिए मेरे साथ, ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.